वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूं जहाँ मैं।
लगातार जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। जय हिंद फ्रेंड्स, welcome to success ek jid. और आज हम बात करेंगे कर्नाटक के दूसरे युद्ध के बारे में। यहाँ पर हम इस युद्ध के कारण, इस युद्ध की घटनाएं, इस युद्ध के परिणाम और इस युद्ध का महत्व, इन सब के बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। अगर आप कर्नाटक का प्रथम युद्ध और कर्नाटक के तीसरे युद्ध के बारे में जानना चाहते हैं तो इनका वीडियो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। और यहाँ पर हम कर्नाटक के दूसरे युद्ध के बारे में चर्चा करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। अंग्रेज़ों ने पूर्व में भारत के साथ व्यापार करने के लिए इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ की अनुमति से 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में भारत में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की। इस कंपनी ने कलकत्ता, बम्बई तथा मद्रास के विभिन्न स्थानों पर अपनी बस्तियां स्थापित कर ली। अंग्रेजों के व्यापारिक केंद्र अर्थात बस्तियों को फैक्ट्री अथवा कारखाना कहा जाता था, जिनका प्रशासन गवर्नर तथा उसकी परिषद की देखरेख में चलाया जाता था। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को फ्रांसीसियों ने चेतावनी दी। उन्होंने सोलह ईस्वी में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की। फ्रांसीसियों ने धीरे धीरे पांडिचेरी, चंदरनगर, मॉरिशस द्वीप आदि महत्वपूर्ण स्थानों पर अपने व्यापारिक केंद्र स्थापित कर लिए। अति शीघ्र ही इन दोनों शक्तियों के बीच भारत में युद्ध आरंभ हो गए। भारतीय व्यापार पर एकाधिकार करने के लिए अंग्रेजों तथा फ्रांसीसियों के बीच तीन कर्नाटक के युद्ध लड़े गए। अंत में अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को बुरी तरह पराजित कर दिया। यहाँ पर हम कर्नाटक के दूसरे युद्ध के बारे में जानने वाले हैं। सबसे पहले आते हैं इस युद्ध के कारण क्या थे। इस युद्ध के कारण में जो पहला कारण था वो था कि अंग्रेज कर्नाटक के प्रथम युद्ध में मिली अपमानजनक हार का बदला लेना चाहते थे। इसके बाद अगर हम दूसरे कारण की चर्चा करें तो 1748 में कर्नाटक तथा हैदराबाद में उत्तराधिकार संबंधी प्रश्न पर दोनों कंपनियों के बीच झगड़ा आरंभ हो गया।
कर्नाटक में चंदा साहब ने नवाब अनवरुद्दीन के विरुद्ध विद्रोह कर रखा था। इसी समय हैदराबाद के निजाम आसफ शाह की मृत्यु के पश्चात उसके पुत्र नासिर जंग तथा नाती मुजफ्फर जंग में गद्दी के लिए संघर्ष चल रहा था। फ्रांसीसियों ने कर्नाटक में चंदा साहब तथा हैदराबाद व मुजफ्फर जंग का पक्ष लिया। तीनों ने समझौता करके कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन का वध कर दिया। अंग्रेज यह बात सहन नहीं कर सकते थे कि कर्नाटक में फ्रांसीसियों का प्रभाव बढ़े। उन्होंने हैदराबाद में गद्दी प्राप्ति के लिए नासिर जंग का साथ दिया, अतः दोनों शक्तियों में युद्ध आवश्यक हो गया। अब हम चर्चा करते हैं इस युद्ध की घटनाओं के बारे में। 1750 ईस्वी में नासिर जंग ने कर्नाटक पर आक्रमण कर दिया। कर्नाटक का नया नवाब चंदा साहिब उस समय तंजौर में युद्ध कर रहा था। अंग्रेजों ने भी नासिर जंग का साथ दिया। अब फ्रांसीसियों ने नासिर जंग के विरुद्ध मुजफ्फर जंग की सहायता के लिए सेना भेज दी। यद्यपि मुजफ्फर जंग ने वीरता से सामना किया, परंतु नासिर जंग तथा अंग्रेजों को सफलता प्राप्त हुई। डुप्ले को मुजफ्फर जंग की पराजय से बहुत दुख हुआ। उसने बदला लेने के लिए धोखे से नासिर जंग का वध करवा दिया और मुजफ्फर जंग को हैदराबाद का सूबेदार घोषित कर दिया। चंदा साहिब को भी डुप्ले की इच्छा से कर्नाटक का नवाब मान लिया। सत्रह सौ इक्यावन ईस्वी को किसी ने मुजफ्फर जंग का वध कर दिया। अब फ्रांसीसियों ने सलावत जंग को हैदराबाद का नवाब बना दिया। अंग्रेजी गवर्नर सॉन्डर्स ने चंदा साहिब को नवाब मानने से इनकार कर दिया। दोनों के बीच त्रिचनापल्ली में युद्ध हुआ। इसमें अंग्रेजों ने मोहम्मद अली का और फ्रांसीसियों ने चंदा साहिब का साथ दिया। इसी समय रॉबर्ट क्लाइव सेना सहित अंग्रेजों की सहायता के लिए आ पहुंचे। अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को बुरी तरह हरा दिया। त्रिचनापल्ली में मेरी पराजय से सत्रह सौ चौवन में फ्रांस की सरकार ने डुप्ले को वापस बुला लिया। अंग्रेजों तथा फ्रांसीसियों के बीच पांडिचेरी की संधि हो गई। अब हम इस युद्ध के परिणाम और महत्व के बारे में जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि सत्रह सौ पचपन ईस्वी में फ्रांसीसियों तथा अंग्रेजों के बीच पांडिचेरी की संधि हो गई। दोनों ने एक दूसरे के जीते प्रदेश वापस कर दिए और भारतीय शासकों के आंतरिक मामलों में दखल न देने का वचन दिया। दूसरा परिणाम था कि सलावत जंग को दक्षिण तथा मोहम्मद अली को कर्नाटक का नवाब मान लिया गया। तीसरा कारण या महत्व था, इस युद्ध के परिणाम स्वरूप अंग्रेजों ने अपनी पराजय का बदला ले लिया। और चौथा परिणाम या महत्व था, पांडिचेरी की अपमानजनक संधि करने पर डुप्ले को वापस फ्रांस बुला लिया।
तो ये थी कर्नाटक के युद्ध के बारे में कंप्लीट जानकारी। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। कर्नाटक के प्रथम युद्ध के लिए और इसके तीसरे युद्ध के बारे में जानने के लिए आप आई बटन पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी होगी। और भी नई अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए। Thanks for watching and keep supporting.
वतन वतन मेरे आबाद रहे तू। मैं जहाँ रहूँ।